इतने सारे लच्छा रहेंगे Lachha Paratha में कि आप गिन भी नहीं पाएंगे, और उस Lachha Paratha हम आटा से बनाएंगे। नमस्कार, मैं हूं शुभंकरी और आप सबका स्वागत है मेरा चैनल su's food corner पे। उम्मीद करती हूं कि आप सब ठीक होंगे। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल बटन निश्चित दबाइएगा, बेल बटन के ऑल पे क्लिक कीजिएगा। एक मिक्सिंग बाउल में मैं यहाँ पे 1.5 कप आटा ली हूँ, आधा कप मैदा ली हूँ। अब उसमें थोड़ा चीनी डाल दूँगी 1 छोटी चम्मच, और नमक डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच। इस स्टेज पे 2 बड़े चम्मच तेल भी डलता है। मैं एक्चुअली यहाँ पे शूट नहीं कर पाई थी, मैं बाद में आपको दिखाऊंगी, मैं बाद में डाली हूँ। तो ये सारे चीज़ों को आटा, नमक, तेल और थोड़ा सा चीनी अच्छे कलर के लिए हम मिला लेंगे। अब पानी डाल के एक नरम आटा सानेंगे। देखिए, मैं आपको बोली थी कि मैं तेल नहीं डाल पाई थी, नहीं शूट कर पाई थी, तो बाद में डाली हूँ। अब नरम मतलब थोड़ा अच्छे से ये सॉफ्ट रहेगा, क्योंकि लच्छे अच्छे आने के लिए अच्छे आटा लगाना बहुत ज़रूरी है। तो 7 से 8 मिनट गूंदने के बाद देखिए आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब थोड़ा सा ऊपर तेल लगा के इसको हम रख लेंगे ढक के कम से कम 15 से 20 मिनट तक। तो 15-20 मिनट बाद हो चुका है। देखते हैं आटा। देखिए आटा जो हम तेल लगाए थे एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो Lachha Paratha के लिए आटा ऐसा होना चाहिए, एकदम लचीला टाइप का आटा होना चाहिए। एक तो हम इसमें आटा डाले हैं, बस आधा कप मैदा डाले हैं, तो उससे इसका न्यूट्रिशन वैल्यू भी बढ़ जाता है। अब थोड़ा बड़ा साइज़ का लोई बना लेंगे। 5-6 मैंने यहाँ बना है लोई। Lachha Paratha के लिए लोई थोड़ा बड़ा बनता है, देखिए इस टाइप का। अब मैं आपको बताती हूँ, थोड़ा सा आटा छिड़क दूंगी। अब उसमें हम एक लोई लेके हम बेलेंगे। मैं 2 तरीका बताऊंगी, एक थोड़ा जिसमें ढेर सारे लच्छे आएंगे पर उसको थोड़ा टाइम लगता है, और एक नॉर्मल है जो आप हमेशा बना सकते हैं। पर अगर आपको ढेर सारे लच्छे चाहिए तो आप ये पहला वाला प्रोसेस आजमाएं। थोड़ा मोटा रोटी हम बेल लेंगे। अब उसके ऊपर एक ब्रश के सहायता से मैं रिफाइन ऑयल लगाई हूँ, आप चाहे तो घी भी लगा सकते हैं, और थोड़ा मैदा आटा उसके ऊपर छिड़क दी हूँ। याद रखिए आटा छिड़कना है। अब उसको एक साइड से पतला पतला मैं ऐसे कट्स लगाऊंगी। मैं कटर यूज़ की हूँ, आप चाहें तो चाकू भी यूज़ कर सकते हैं। जितना पतला और जितना आप अच्छे से आप ये कटिंग करेंगे उतना अच्छा आपके लच्छे आएंगे लच्छे पराठे में। और याद रखिए कि ये चीज़ इसलिए मैंने बोला ये एक तरीका है, और ये आप कभी स्पेशल ओकेज़न हो तो इस टाइप का बना सकते हैं। इसमें ढेर सारे लच्छे आते हैं, गेस्ट आए या कोई भी आए। अब क्या करना है, साइड से ऐसे एक चाकू लेके ये जो हम कटिंग्स किए हैं इसको ऐसे साइड से एक तरफ करना है।
देखिए ऐसे चाकू से करके अब उसके ऊपर थोड़ा सा हम तेल लगा देंगे। अब धीरे धीरे दोनों किनारे पकड़ के ऐसे ऐसे उसको लंबाई में ऐसे ऐसे पैट करेंगे, हल्का हल्का उसको ऐसे करेंगे। अब जब आपको लगे कि वो ठीक से खींचा गया है, लंबा हो गया है, तो एक सिरा को ऐसे गोल से मोड़ के दूसरा सिरे को ऐसे गोल गोल लपेट लें इस तरह से देखिए। और लास्ट वाला जो corner है उसको नीचे से लाके ऐसे अंदर टक कर दें। मेरा एक लोई तैयार है। इसको मैं एक प्लेट में रख दूंगी और ढक दूंगी थोड़ा सा हल्का सा गीले कपड़े से, ताकि ये सूख ना जाए। तब तक हम दूसरा बना लेते हैं। वैसे ही पहले मैदा छिड़क के अभी हम एक रोटी बेल लेंगे, उसके ऊपर तेल और थोड़ा सा और आटा छिड़क लेंगे। आप चाहे तो मैदा भी छिड़क सकते हैं। छिड़क के अभी ऐसे काट लेंगे और साइड से ऐसे मोड़ लेंगे। चाकू की सहायता से मैं करती हूँ ये वाला स्टेप ताकि अच्छे से उठ जाए। अब उसको दोनों किनारे से पकड़ के ऐसे ऐसे हल्का हल्का प्रेशर दे के पैट कर लेंगे, लंबा कर लेंगे। अब उसके ऊपर थोड़ा तेल लगा लेंगे दोनों तरफ आगे पीछे, और फिर उसको गोल गोल एक सिरे से पकड़कर घुमा के लास्ट वाला सिरा अंदर टक कर लेंगे। दूसरा भी हो गया। अब मैं आपको जो सेकंड तरीका है वो बताना सिखाती हूँ। अगर आपके पास उतना समय नहीं है कि आप उतना लच्छा कर पाएँ तो आप कैसे लच्छे पराठे करेंगे वो भी जल्दी, एक और प्रोसेस है। ऐसे रोटी बेल लिए, तेल लगा देंगे, थोड़ा सा मैदा या फिर आटा छिड़क देंगे। आप क्या करेंगे, एक किनारे से पकड़कर जैसे हम प्लीट्स लगाते हैं ऐसे उठाएंगे और मोड़ेंगे। देखिए फिर थोड़ा सा उठाएंगे और उतना ही विड्थ का फिर मोड़ देंगे। बस ऐसे करते करते एक सिरे से दूसरे सिरे तक जाएंगे। मैं आपको थोड़ा घुमा के दिखा देती हूँ। एक बार ऐसे ही पूरा पकड़ लेंगे और फिर ऐसे एक फोल्ड लगाएंगे। ये वाला प्रोसेस थोड़ा फास्ट बनता है, पर हाँ जितना पहला प्रोसेस में लच्छा बनता है उतना लच्छा इसमें नहीं बनता, क्योंकि जितना हम फोल्ड्स करेंगे उतने ही लच्छे बनेंगे और ज़्यादा तो इस तरह से हम उसके कंपैरिजन में थोड़ा कम बनते हैं। पर अगर आप बहुत जल्दी में हैं तो आप ये वाला ट्राई कर सकते हैं। लच्छे तो बनेंगे, कम से कम 10-15 लच्छे बन ही जाएंगे, पर उसके तरह थोड़ा उससे कम बनेंगे पहला प्रोसेस से। अब देखिए उसी प्रोसेस में हम इसको ऐसे पैट करेंगे, टैप कर लेंगे दोनों किनारे पकड़ के, वो लंबा होते जाएगा थोड़ा। अब फिर तेल लगा देंगे आगे पीछे करके दोनों जगह और फिर मोड़ लेंगे। ऐसे ही रख के बीच में गोल गोल करके हमेशा जो लास्ट वाला सिरा है उसको ऐसे टक कर लेंगे। तो देखिए मेरा ये वाला प्रोसेस भी हो गया। सारे पराठे को ऐसे, लोई को ऐसे हम लगा के थोड़ा रख लेंगे ताकि थोड़ा सेट हो जाए। सेट होने पे लच्छे अच्छे से आते हैं। आप चाहे तो ये वाला करके रख सकते हैं, जब गेस्ट आए तो तुरंत लच्छे पराठे बना सकते हैं, या जब आपको खाने को गर्मा गर्म मन करे तो आप बना सकते हैं।
देखिए मैं सारे बना ली। अब आपको इसको बेलना सिखाती हूँ। हाथ से इसको किया जाता है। देखिए ये इतना सॉफ्ट रहता है, लचीला रहता है। थोड़ा सा आप तेल लगा देंगे रोलिंग सरफेस पे और आराम से ऐसे हाथ से हो जाएगा। और हमेशा अगर आप रोलिंग पिन इससे आप हाथ से नहीं हो पा रहा है और अगर आप कोई रीज़न से रोलिंग पिन यूज़ करते हैं तो एकदम हल्के तरीके से इसको बेलना है। देखिए मैं आपको वो तरीका भी दिखा रही हूँ ताकि जो हमारे लच्छे पड़े हैं लच्छे पराठे में वो चिपक ना जाए। वैसे चिपकने का चांसेस कम रहता है क्योंकि हम तेल लगाए हैं और मैदा उसके ऊपर या आटा छिड़के हैं, बट स्टिल then अगर आप ज़ोर से उसको बेलने का कोशिश करेंगे या बेल देंगे तो लच्छे एक दूसरे से चिपक जाएंगे, अच्छे से खुल के नहीं आएंगे। अभी मैं एक पैन गरम की हूँ, इसको सेक के दिखाती हूँ। जैसे नॉर्मल पराठा सेकाता है, बस ज़्यादा हाई आंच पे नहीं सेकना है, मीडियम आंच पे सेकना है और अच्छे से कलर आने तक सेकना है। एकदम नहीं सेकना है पूरा तेज आंच पे कि एकदम कुड़कुड़ हो जाए तो क्या होगा, लच्छे अच्छे से नहीं आएंगे। तेल या घी जो आपके मन हो उससे आप सेकिए। कितना सुंदर कलर आया है देखिए, और अभी से लच्छे दिख रहे हैं। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ कितना सुंदर मेरा Lachha Paratha सारे बने हैं। उम्मीद करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन निश्चित दबाइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक stay safe, love life and happy fooding.